Hello everyone! आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बिहार जूडिस्री के सिलेवस के बारे में इसका जो पूरा सिलेवस है प्री, मेंस, और इंटर्वीव वेगरा जितना भी होता है तीन चरनों में होता है मैं बता दू और इसका जो है syllabus में क्या क्या subject होंगे और कितने marks का होंगे कितना जो है वो आपको समय मिलेगा तो पूरी चर्चा यहाँ पर करूँगा तो वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले request है अपने चनल पर नए है तो चैनको subscribe जरू किजेगा इस पे जो है निरंतर जो है loss related में वीडियो अप्लोड करते रहूँगा चलिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि बिहार जुडिसरी में जो है वो आपका तीन चर्ण में एक्जाम होता है प्री, मेंस और इंटर्वियू तो प्री में क्या होता है मैं आपको बता दू चलिए प्री में आ जाते है हम लोग प्री में जो होता है आपका 100 मार्क्स का होता है जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे 2 घंटे का समय दिया जाता है जिसमें कि आपको जीके, जेनरल नॉलेज और जेनरल साइंस से जुड़े हुए प्रस्ण होते हैं वही पर सेकेंड पेपर में जो है वह आपका 150 माक्स का होता है वहाँ पर जो है वह आपको दो घंडे का समय मिलेगा और इसमें सब्जेक्ट जो है इतने जो है सब्जेक्ट से जो है वह आपको सेकेंड पेपर में कोशन पूछे जाएंगे और यह जो है आपको कौलिफाई करने के बाद आपको जो है वह मिन्स का पेपर देना होगा तो मिन्स का पेपर में जो है वह मैं आपको बता दूँ जो compulsory subject होते हैं तो यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं आपका compulsory subject में है जो है आपका paper 1 में gk and current affairs जो है आपका 1.500 marks का second में elementary general science जो कि है आपका 100 marks का general hindi 100 marks का और general english 100 marks का तो यहाँ पे मैं आपको बता दो कि यह जो दो विशे हैं general hindi और general english qualifying है इसके जो marks है वो आपको add नहीं होगे यह आप लोग ध्यान में रखिएगा general hindi और general english के जो है वो marks आपको add नहीं होगे यह बस qualifying marks है इसमें सिर्फ आपको qualify करना होगा चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं आपका law of evidence and procedure यह की है आपका देख सो marks का ठीक है इसमें क्या क्या पूछा जाएगा आपका तो इसमें पूछा जाएगा आपका Indian evidence act 1972 Civil procedure court 1908 Arbitation and conciliation act 1996 Criminal procedure court 1973 Small causes court act 1887 चलिए यहाँ पे optional paper में जो है बात कर लेते हैं तो यहाँ पे बता दूँ कि आपका optional जो है वो तीन subject आपको choose करने होंगे जैसे कि आप लोग यहाँ पे लिखा होआ पर रहे होंगे ठीक है उसमें से जो है आपको total जो है वो पांश सब्जेक्ट मिलेंगे तो यहाँ पे हम लोग देख लेते कि वो पांश सब्जेक्ट क्या है फिर्स्ट अफॉल, Constitutional Law of India and England, 150 marks का, ठीक है, ये काफी जो है, वो short में मैं बताने की कोशिस कर रहा हूँ आप लोगो, इसमें जो है, वो आपका Government of India Act 1935, Indian Independence Act 1947, Constitution of India, ये आपको देखना होगा, ठीक है, चलिए, Administrative Law में क्या है, Definition of Administrative Law, Nature, Scope, Principle of Natural Justice, और भी वेगरा, जो है, अम लोग देख रहे हैं, Emerging Trends and Judicial Approach, Delegated Legislation, Action of Power and Constitutional Governance, Judicial Review of Administrative Action, लोगा युगत और लोगपाल, ये सब है, फिर अम लोग सेकेंड में आ जाएंगे, जो कि है, आपका हिंदू लोग और मुस्लिम लोग, ये भी है, आपका डेर Branches के बारे में परना होगा, तीसरा जो आपका Optional है, डेर्सो मार्क्स का TPA, ज़िएड़ेट मेंस की Transfer of Property Act, इसमें क्या परना होगा, Principle of Equity, Law of Trust, Specific Relief Act, चौथा जो है, वो Indian Contract Act and Law of Tots, डेर्सो मार्क्स का, और पार्चमा जो है, वो अंतिम, Commercial Law है, डेर्सो नमर का, इसमें क्य CEO, Instrument, 1881, Company Law, Indian Partnership Act, 1932, इसमें से जो मैंने आपको 5 सब्जेक्ट बताएं, इसमें से जो है, आपको 3 सब्जेक्ट चुनने होगे, at the time of, जो आप form fill up करोगे तो, और इससे related, मैं बता दू कि, negative के बारे में, यहाँ पर कुछ confirm नहीं बताएगा है, BPSC के तरप से, और अगर को और third और last जो है, वो interview, मैं बता दू कि, उसमें जो है, वो आपको 100 marks का होता है, और उसमें जो है, आपको 30% मार्स लाना ही परता है, अगर 30% से कम लाएंगे, तो आप disqualify हो जाएंगे, तो यह आप लोग ध्यान में रखिएगा, ओके, तो इसमें तमाम जो बाते थी, यहा आपका pre, means और कह सकते हैं कि interview में कैसे जो subject है, क्या-क्या परना है, क्या-क्या subject होंगे, क्या-क्या option होंगे, यहाँ पर discuss किया, इसके बाद भी अगर आपको कोई confusion है, कोई सवाल है, तो नीचे पूर सकते हैं, आज लगतना रखता हूँ, तो मिलते हैं next video में, bye-bye, see you in the next one. पूर कोई लगतना रखते हैं, आपके बादीमावर कोई।